दोस्तों वन सेकेंड वेरी वेलकम बैक टो दो न्यू वीडियो और आज जब मैं न्यूस्पेपर पढ़ रहा था तब मेरी सामने कुछ सोकिंग न्यूस आई थी क्योंकि यहां पर मुझे पता है कि mostly आप मेंसे भी काफी सारे स्टूडेंद्स एक ग्रीम रखते होंगी कि उसको फोरेंड की उनिवर्शिटिटी वे जाके masters करना होता है foreign में जाके यहां पे अपना जो engineering की master की जो study होती है या फिर MS की study होती है उसको करनी होती है तो यहां पे आज मैंने ये news paper देखा हूँ और मैंने सुझा कि ये news का article आपके साथ भी share करना चाहिए तो गुजराद UP Punjab, हर्याना उत्रा खंडो समावेस ओस्टिल यानी Bay University नो भारत ना चो राजियों ना विद्यार्थी पर प्रतिबन अब ये क्या कुछ हुआ है और किस रीजन से यहां पे ये कुछ हुआ है इसके उपर हम पूरा वीडियो में discussion करने वाले हैं ओस्टिल यानी बे युनिवर्सिटी ए वीजा को भान आजरवानू हुआ नो आरोप लगावीने पारत ना पांच राजियों अने एक केंद्र सासित प्रदेस कस्मिर ना विद्यार्थियों पर प्रतिबन मुखी दितो होता स्टूडन्ट विजा मेडवीने नोकरी करवा नो आरोप मुख्यो होता स्टूडन्ट विजा लाईने विद्यार्थियों नोकरी करता हुआ थी प्रतिबन्ध मुखायो छे युनिवर्सिटी ए विजा कोभाण गडावियो छे विक्टोरिया मा आवेली फेटरल युनिवर्सिटी ए अने न्यू साउथ वेल्स मा आवेली वेस्टन सिडनी युनिवर्सिटी ए भारत ना छो राजियों नो विद्यार्थी ना पर प्रतिबंध मुख्यों छे युनिवर्सिटी ए अलग-अलग निवेदोन मा विजा कोभाण नो आरोप लगावियो छे उसके लावा यहाँ पे कौन-कौन से है एक केंदर सासित प्रदेस है तो जिसके अंदर उत्राखन और जम्मू कस्मीर विद्यार्थी होए आ वर्से युनिवर्सिटी इस मा प्रवेस्ट मेडवी सक्से नहीं आ विद्यार्थी होए आरोप लगावियो छे आ युनिवर्सिटी इस आरोप लगावियो छे के स्टूडन्ट विजा लाई ने भारतिया विद्यार्थी हो न्यातो जाई छे परंतु आ स्टूडन्स वहाँ पी जाके नोक्रियों करवा लागे छे युनिवर्सिटियों ना एहवाल प्रमाने आ राजे माथी आउती अर्जी माथी एक नकली होई छे, अथवा तो अयोग्य होदी न थी, आ अर्जीयों मात्र नोकरी ना हेदू थी थाई छे, युनिवर्सिटिये सत्तावार रिते एज्यूकेशन एजन्स ने आ अंगे नी ल बोड़ा समय मा एक बन्त हसे, पर तु आ ट्रेंड बनी चुकियों छे, उलेख निया चही के आगाव विक्टोरिया युनिवर्सिटी, एडित कोभिम युनिवर्सिटी अने टोरेंस अने साउधन क्रोश युनिवर्सिटी हे, गुजरात ना किठला क्राजिय सहीत ना तो या, that's it for today's video, thank you very much for watching this video, if you have any doubts then feel free to ask me in the comment section, thank you, bye bye